सबसे पहले आपको दिखाते हैं 2012 में किस पार्टी की ग्रामीर इलाकों में कैसी परफॉर्मेंस रही थी तब आप संजीव जी नहीं लड़ रहे थे चुनाओ इसे बुरा मत मानिएगा पिछली बार 28 सीपों पर लड़े थे 28,000 के आसपास वोट आये थे इस बार आपका दावा बढ़ा है उस पर भी चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले हम आपको दिखा रहे हैं शुद आकड़ा तो अंतर आप देख रहे हैं शुन ने दशमलो साथ चार का था फिर कहा ठहरती है ये बात कि ग्रामीन में कॉंग्रेस कहीं आगे है चलिए ये देखिए फिर 2012 में हम आपको दिखा रहे हैं शेहरी इलाके यहाँ पर बीजेपी को भारी लीड है ये भी तो देखना होगा कि कि वहां से लगातर इनकी सरकार चल रही है दो दशक लगबग धाई दशक से ज़ादा तो यहाँ पर 53 बीजेपी है और कॉंग्रेस 35 पीजदी है यहाँ पर आप अंतर देख रहे हैं बीजेपी का लीड 18 से साड़े 18 के आसपास है चलिए अब हम आज आते हैं 2017 यानी पिछ से छोड़ा था 44.49 लगभग सारे 44 पीजदी जो वोट है वो उन्हें गए और वहां पर देख लिजए आप कॉंग्रेस 43.49 पर है एक पीजदी का डिफरेंस ग्रामीर इलाकों में बीजेपी ने कॉंग्रेस से बना लिया था अब पहुंचिए शेहरी इलाकों में यहाँ प को ले रख कर हो रही है कि शेहरों में वो नुकसान पहुंचा सकते हैं खास तोर पर सूरत जैसी जगों पर जहां पर बहुत सक्रिया आमादमी पार्टी गोपाल इटालिया से लेकर जो एक और पार्टिदार आंदोलन के सदस्य हैं उनको भी इसी इलाके से सूरत में कापी फोकस कर रही है आमादमी पार्टी इस बार तो वहाँ पर क्या वो बदलाव कर पाएंगे चलिए ये दो आकड़े दिखाने के बाद अब हम आपको कंपारिक्टिव डेटा दिखा देते हैं जिसके बाद हम चर्चा की शुरुवात करेंगे ग्रामीड में और जो इलाके ब लगभग पॉने 9 फीजदी और शहरी इलाकों में लगभग 18 फीजदी अगला आकड़ा दिखाईए 2007 पर आजाईए यहाँ पर भी आप देख रहे हैं overall बेटर है 11 फीजदी के आसपास फिर पॉने 10 फीजदी के आसपास है ग्रामीड इलाकों में और लगभग 18 फीजदी श है overall में फासला कम हो रहा है लेकिन ग्रामीर में पॉने 1 फीजदी और वहाँ पर वहीं दिफरेंस रहे जाता है लगभग थोड़ा सा बढ़ा है देख रहे हैं आप पॉन 19 फीजदी के करें अगला दिखा दीजे 2017 का 7.6 एक फीजदी का रूरल में अब वो डिफरेंस बना यह देखने लाइक है क्योंकि ग्रामीर इलाकों में अब कॉंग्रेस पार्टी से दुबे जी ग्रामीर इलाकों में भी पिछले चुनाओं में एक पीजदी आपसे आगे बढ़ गए ग्रामीर माना जाता था कि गड़ है कॉंग्रेस पार्टी का लेकिन उसमें भी मार्जि लेकिन बीजेपी ही आगे है और शेहरी इलाकों में तो वो आपसे बहुत जादा आगे है ही